How To Removing Last Ocurants Of Given Word From Input Stick सबोली आपके वास कोई भी быстр整 करने की रेस्पेक प्रुआइ्क न जाने के प्रिपिट के युए औख शेग करokols मेंकि प्रेस्ट किया HP इस प्रोगाम के लोजिएक बीर से सिम्लर कैस dona TO REMOVEN फर्सtoo क्रेंजाक हुए इस क्या हुँ है वह नहीं आपके लिए प्राइस चपी करना पॉसल एक फाइंली इस ओपर चेप को टू स्टेप्स प्रिट एक पॉसल एक लाइक ब्रॉस्ट श्र्चिंग as one this is original string pointed by pointer variable a is case में जस्त असायन कर रहा हूं a b c d a c and again e one more times a c f and g and finally null this is the original string is original string के अंदर जस्त मुझे a c का last occurrence रहा है not a replace means completely remove operation इस a c k case में total a c k total number of occurrences कितने इस original string में थू occurrences first occurrence second occurrence then next string sub string as a c which is pointed by pointer variable as b clear इसे stance अगर आपको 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 इन्पूर्ट इस तू इन्पूर्ट स्टिंग एस तो पर्फूम क्या कराना है removing last occurrence और चीज़ यह सबसे लिए सब्सक्राइब करने की स्टेफ सब्सक्राइब करेंगा साथ्यशन किया रहे हो यह सोट आपक्रियम्ट्ट्च फाइज सव्सक्राइब जाने भीना जाने में इसकेस में आपको सर्चिंग फेल ओगा सब्सक्राइब ऑने के साथ के सारे के सारे में कुटेंट साथ कम्पेर के सिक्राइब ऑललडेमेंट ऑफ इस्ट्रिंग भी इस्क कीस में आपको लाज्ट ऑइच्वार्ण सुख करना तो लाज्ट अपर लॉजिक है से सप्राइद करना न था पुट ज़से प्रीघम करनी की अड़ वॉट करोंगे से सच्वार्ण सुख्वी ज़िए लॉजिक कहा था जैस्ते इससे केस में रिटन क्या करा हूँगा और इस्टेंग रिटन का नहीं कि इसमां सब्सक्राइब कराने लिए रिकषा कराने लिए रिकषुट को गया हुआ यह वह ब्लाक्च्थ कि नेक्स बन यह सबसे विए फ़र्स सबसे वेली में लॉजिक किसके प्रोइड कराऊं सर्चिंग कर शर्च लास्ट ऑकरेंस क्लियर तिन लास्ट ऑकरेंस सच होने के जैस्ट वाद देन आपको परफूं क्या कराना इस किसमें जस्त रिमूव भी आपरिशन रिमूव भी आपरिशन सब शिता सेकिंग है इचिन का रिमूव आपरिशन बैस्ट वेच्ट अपरिशन cał्परिशन यह चिंट टाइम आप परफूंग के अगर आप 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 अप्लाइंग डेटा सिफ्टिंग शिफ्टिंग वाल अल्यमेंट अवेलिए राइट साइड ऑन दा यह लास्ट ऑक रहन्स अप दा एची मिसला यह सी के लास्ट ऑक रहन्स में जिदने भी चैरेक्टर सो सारी सारी करेक्टर यह एकगें आप श्रीक्ति को रिप्रिस करने में के रिस्पेक्ट में सबसे वेलिए औक्रेंश करने लिए रिकौर के हुए ड़ेट करने हैं यांबू मुद पराइंटेश अब sei यह इन यह हैं सबसे पहले परफंग यह को आपको कोई भी आपर इसन पर्फोर्म करने निवें नहीं अदर्वाइस इस के घ्राव लास्ट टोर्फ इनिछलाइश न ऑफ आई जे एककोई टू जीरो क्लियर देन इलूप कप्तर अचला हो जब तक एव अपनल नहीं हो जाता है यह से निट्साइबीएस से मेर्विएश जमोट है सब से पहले पर्फरम् क्या करा हुए एरे एक हिए फर्ष्ट से मैक्ष करा एक हिए फ़र्स्ट अपर्जिय सबबर्ण करा हुए फिर्ट क्या ह待 शर्च एलिमेंट Be यह सब्सें क्या कराएंगे एरे एक फ़र्श्ट एलिमेंट को मैच किसे करा हुए एरे के फ़र्ष्ट एलिमेंट से तो इसके स्वांग या तो एलिमेंट मैच होगा या मैच नहीं होगा अंग उन्दक्राइब एरे एका next element एरे बी के किस elements match करा हुए next या again first next element जैसे searching फैल होता matching फैल होता जाने इस case में again फिर से first element on board match करना start करें लेकिन next element से कब तक match करा हूँ जब तक matching success है फ्रसे matching कब तक करा हूँ जब तक एरे बी के अंदर आपको null नहीं मिल जाता है इस case में true condition क्या होगा मिस अगर सबस्ट्रिंग बी एक इंदर exist करा राजरेंस के case में फाइली जे का index क्या होना चाहिए index of null कर आप इस स्ट्रिंग को आप नल तक reach कर चुक है नल तक read करा चुक है तो नहीं स्ट्रिंग सबस्ट्रिंग में found हो रहा है यह पता नहीं कि फर्स्ट ओकरेंस है भी जास्ट ओकरेंस है इसलिए सारे के सार्चिंग पर फूंप अप तो लास्ट तो लास्ट तर सच करा गोए तो recently index में सबसे पहले a of 0 को मैंच के से कराएंगे b of 0 एरे a के इंडेक्स को मैंच कराएंगे यूजिंग आई एरे b के इंडेक्स को मैंच कराएं यूजिंग j करेगा index of b i के स्कूर प्रेंट करेगा index of a in that case if a of i एक्कोल एक्कोल पी ओफ आई इनिचली आई और जे दौनों के वेली क्या जीरो जीरो एक्कोल एक्कोल बी ओफ आई मिसे condition क्या सार्ट ट्रू कंडिशन ट्रू है तो अगें a का next element b के first element से मैंच कराएं आपको इस प्लेस पर आई में कोई इंक्रीमेंट कराने जुरोथ नहीं क्लियर इसके बात कंट्रों कहां जागा i++ तो i की वेली क्या हुआ इसकेस में just one अगें फिर से सेम कंडिशन टेस्ट होगा a of i i का वेली क्या one जी का वेली क्या वं प्रस्ट इंडेक्स का तो element मैंच हुआ लेकिन से next index मैं चुराएं क्या नहीं जैसे मैंचिंग फैल होता है इसकेस में next time कराएं बी को या next element को अगर next corresponding element से मैंच केसे कराएं फर्स्ट से इसकेस में टू मैचिंग पर्फूं कराएं फर्स्ट मैचिंग किसे हुआ सब्रस्ट मैची कराने क्ली इसके रहें करेंल करें एलस अब मैचिंग फैल हो रहा है यहांज हम से मेक्स protocol यहांज्बाइक पहले पिर य але बैरा मेंने क्या बटारिट किया जे दे अब जे से मैच टो एकाइब जिरो से मैच करा हो गाँ जी रोंसे मैच करांगे नेक्स टाइम किसे मैच करांगे next one लेकिन condition कैसा है false मीं से से मैक्च हो रहा है अगर अ सिरblind क करना इसलिए जीका इनितिलाशियों कि शेकर आघा जो utan अबल तु हैसर कंदिशन फॉल्स हैं इन इन्ट टिस क्या हैं मेंगों से जोटाइबल गांए जल्ट हुआ जूर्ट इन दाफ के में अगलों से ल्ट को नोल इफ दूर्ठ ऑणिशन फॉल्स हैं दॉन फॉल्स हैं दॉनु next one more case in future अगर ये बी के सारे एलिमेंट इसमें मैं चोड़ चुके हैं तो जे के पास इंडेक्स किसका होना चाहिए नल का तो इसके सब्सक्राइब क्या होगा वन सब्सक्राइब कुष्ण करते ह्यां इसकी कोई यह फिर्स्ट पोईिंडे य फेल टक्राइब करेंस लोग मोगा इस पार्यों क्रॉइब क्यों होगा वेक्षट क्या होगा आई प्लस प्लस ये कंडिशन फॉल्स है क्योंकि अभी बीग के के जिए का वेली का जीरो और बीजीरो में क्या करें टी एक एक्वल इक्वल नल टू और फॉल्स इसे टू कब होगा जब वी ऑफ जे में नल होगा गया तो इसको बार और में चीए नहीं तो अगयों के माःने क्से मार जीरो को सबस्तक्राओर ऑफ करेंए और फॉल्स अगयों कंडिशन् कॉर्थ से खेंग वह और फॉल्स फ़ल्स फिर्स्ट कन घ्र auditor प्लस आइप लिगा से i कीन विली कहाओ दागी 3, इसे केस कहा था था, फॉल्स, फॉल्स होनी केस में, i का विली 3 हो चुक है और j का विली भी बहुत है 0, next time, third index match किसे कराएंगे, again 0 index, third और 0, true or false, still false, false है, जो फिर से पर्फूम किया हुआ, पान दूरीज का चाली फ्रिकुल श्रुट्र का सु थे बानि योगह सिर्फा यांख हुआरा पनारोच किसे फटीक टीन यह थे-जज पनल प्रेंग को चीका है यूग啊 और जर्म पर्जंड प्रिकॉल आंक, हेस्जर आपको क्या сूंड कि आपको दाए यह देक्सके बाद है यह सब्सक्राइब यह इसके से फग्सक्राइब यह एक आवेलिव 2 होने के बाग चेक करो इस प्लेस पर रिप्लेस क्या करेंगी 2 बीव और बीव टू में रियल में कैस्ट हो रहे करेंटली अधा वैली बीव फू नल नल एकको लिएकको नल कंडीसन इकमस टू कंडीसन टू इसका अपक्या है इसे ए सी और सब इस्टिंग केंडेक्स प्लेस पर यह इंडेक्स कहा है इनक्स पॉर प्लेस पर अवेलेवल नहीं है इसके, इसके, फौर को कैसे कर सकते हो चेक कर सकते हो recently मी इसे यहां इफ के इंदर control कवा आया after j++ मी इसे चिए में तो increment हो चुगा लेकिन i में भी कोई increment नहीं हो आ है तरह आपको i में increment write down करना है तो write क्या कर सकते हो लग जास्ट i plus 1 minus j यह particular expression आपको क्या provide करेगा इसे searching place का beginning index के difference क्या देगा आपको beginning index तो इसको असाइन किसमें करा लोगे index variable में index equals to i plus j calculate कर सकते हो i का value क्या currently 5 plus 1 j का value क्या है 2 6 minus 2 is 4 और आपको required क्या था also 4 तो 4 copy किसमें मुझा आएगा assign to the variable index clear इसले लेकिन अब यह कौन सा occurrence है first आपको required क्या last occurrence इसलिए अब यह आपको loop stop नहीं करना इस लूप का add जी किसमें अभी भी continue रखना है लेकिन next time first time एक completely match हो चुगा तो next time character आप फिर से किस प्ले से match करना start करेंगे beginning element onwards first element onwards first element का index क्या है 0 तो next time और जबकि j का value क्या 2 तो अगिन j को reset करने के लिए जे में क्या अथान करा हो जे equals to 0 clear जे में फिर से अगेन क्या अथान हो जाएगा 0 तो next time a of i के element 0 index onwards match होना start होंगे इसके जैस्ट वाथ control क्या जाएगा i plus plus now i becomes 6 i का value क्या 6 और j का value क्या 0 तो next time matching के से होगा 6 और 0 index 6 में क्या E 0 index में क्या A means false false means second condition testing second भी false है then j में क्या सान होगा again 0 then इसके जैस्ट वाथ i में plus plus होगा तो i के value क्या जाएगा 7 clear next time 7 और 0 index का element match होगा 7 and 0 true or false this one is a true condition condition true है then j plus plus होगा तो j की value क्या हो जाएगी next time 1 then i plus plus होगा तो i की value क्या हो जाएगी 8 8 और 1 को match कराएगे 8 और 1 means a match हो चुका इसलिए c को match करा रहा है तो c भी match हो रहा है इसके again first if condition true then perform क्या हो again j plus plus j की value क्या हो जाएगी 2 j की value 2 होने के बाद control क्या है that one तो इस condition में चेक करो जिब बी ओक टू में अगेन क्या नमी से condition फिर से true हो चुका है फिर से true हो चुका है इस नमलब क्या है ac फिर से कही नहीं found हो चुका है चेक कर सकते ac completely match हो चुक है next time match हो बाद इस case में ac का बिगिनिंग इंडेक्स क्या 7 तो इंडेक्स में copy क्या करा है 7 अगेन control का इंसाइड बॉडी ओफिर के होंगे condition true है i का currently value क्या है 8 plus 1 j का value क्या है 2 9-2 is 7 तो 7 कॉपी किसमों हो जागा है इंडेक्स में index के पास अब currently चेक कर सकते हैं index में store क्या है ac के last occurrence का index ac के last occurrence का index का 7 तो अब इतकर आपने इस operations के through just perform क्या किया है calculating last occurrence of ac एक और आपको ac का last occurrence में लिगाया search string का last occurrence में लिगाया यह यह अब परफों क्या करा है data shift operations one more case data shift operations परफों करा हुए तो इस प्लेस पर सबसे पहले मैं आपको remove क्या करना है a and c तो a और c रिमूब करने वाद आपको आपको अजिनर इस्टिंग क्या हुआ और e के बाद क्या हुआ f को कहाँ shift करा हुए a के प्लेस पर और g को कहाँ replace करेंगे c के प्लेस पर और null कहाँ आएगा just f के प्लेस पर क्या हम कोई f इस प्लेस पर already copy हो चुका हुआ मैं इस a के प्लेस पर क्या copy हो चुका हुआ f c के प्लेस पर g and f के टो से लेंथ बी-क के लेंघ से सब्ट्रेक्ट हो जाएगा अभी एगा- बैने-स से एपलाई नीकी तो का तुमीस क्या क्या लैंथ जिसन्पर लेंथ का लेंथ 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 अबडली किसमो हो रहा है है जे में देकिन जे का वेलू 2 न्युट सेट स्टिस्पा हुआ है तो से कंदीशन के केस में ज़िए पो लेंथ रिक्वाइड हुआ हुआ है इस लिए एक और एक्ष्ट्रा व्हें करेंगे लेंथ इसके अंदर लेंथ में क्या असान करा लो वैल्यू आफ ये इंद फाइनली जी को रिशेट करेंगे जीरो तो इसे था एक्ट्वल ऑपरेशन्स तो फाइनली इसके एक और वैशेट के लेंथ और लेंथ के क्या है फिर से जीरो फ्रसे जीरो इससर भार फॉरलूब का बॉटी क्लोच नहीं हुआ है फ्रलूप के अंदर आगये आपको और भी उसक क्रफू कराना इसमें i plus औरी एक condition true है यह operation पर्फॉम होने के बाद पर्फॉम क्या होगा i plus plus तो i की वैली क्या हो जाएगी just 9 क्या हो गाएगा इसके इसमें 9 9 again मैं आच होगा अभी भी भी loop turn rate नहीं होगा है 9 किससे मैं आच होगा जे का वैली क्या जी रो तो next time comparison किसका होगा 9 और 0 index true or false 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 है तो फिर से else block execute होगा तो जे में again next time क्या हो जाएगा current वैली क्या है 9 0 तो जे में again क्या हो जाएगा 0 और i में increment होगा तो i की वैली क्या हो जाए 10 तो next time comparison किसका होगा 10 और जी रो इंडेक्स अगें false फिर से जे में क्या होगा जी रो एक्ष्ट आपको प्रोवाइड क्या करना है मिस अभी लूप क्लोज होगा है लूप क्लोज होने के बाद आपको पर्फूम क्या करना है डेटा शिप्ट और डेटा शिप्ट आपरेशन अगें नेक्स्ट लूप के यह लूप से पर्फूम कराएं तो इसकेस में next time फर्स्ट एलिमेंट किसे प्लेस पर आपको कॉपी कराना 7th प्लेस और 7 करेंटली किसमें इस्टोर है इंडेक्स में clear next one आपको इसकेस में लूप में इनिसलाइशन आई में आप अखान क्या कर सकते तो आई equal to index और आई का वैली 11 क्या अखान में जाएं इंडेक्स का वैली 7 तो आई का वैली क्या आखान जाएं जाएं जास्ट आप उस राइड़न क्या करहा हूँ एफ़ उपाइव एपलस तो ए ओफ प्लस यहां डिटेश्ट के नहीं काटप तो कई ट्राव स्हीं से летोगे लेंथ्य वेली सिद्द टू स्ली राइड़न क्या अब directly apply नहीं कर सकते हो इस डारेक्टली अप्लाई नहीं हो राग है नहीं मैच नहीं रहा दर not मेडाओ इस केसमें माईनस वन अगर हैलोमायन नहीं हो देता स्कन्स जुरूरत ही नहीं है आपको डैटा स्मॉट इन Report तो डारेक्टी नहीं करके डैटा स्सेच करने से छiस्जच पहले आपको कंडीशन ने करना हुआ सिपोर भी कुल ने यह हूँ इसको है इंडेक्स ॅ वेल्यू माइनस वन है तेने कंडिशन फॉल्स हो जाएगा विकॉड माइनस पर नॉट पर पर कंडिशन फॉल्स का हुगा जैसे इस केस में नल असाइन होगा इस प्लेस पर रिप्लेस भी क्या होगा नल क्योंकि इस असाइएं फॉल्स हो जाएगा फॉल्स होने कि इसमें कंड्रोल काएगा आौट साइड लूप लूप के बार इमेडियेट ली इस प्लेस रिटन क्या कराएं जा रेटन और जीनल स्ट्रिंग और जीनल स्ट्रिंग किसमें यह मैं है निंग्लोजिंग इस फ्वंक्शन आपको continuous form में write करना है, continuous form में write down करने के बाद just provide क्या करेंगे, man function, void man, man के नदर आपको two array declaration करने की need होगी, care, a with maximum size, comma, b with maximum size is hundred, next one reading inputs from a keyboard, sting को read करने की उसक्या कर सकते, gets, again, total कितने sting read करना है, two string, original string a and sub string represented by b, then finally this case में call क्या कर सकते हो, function name as remove last, then यह function आप चाओ दो print app में call करा सकते हो, print app, percent as slash n, function name as remove last, supply क्या करें, a, b, close this, आप चाओ दो again, original string इस पर करा सकते हो, a, दोनों ही case में, दोनों ही case में display क्या होगा, same message, clear, इस type से, किसी भी sub string का last occurrence, आपको यह completely remove कराना पॉसलिगा, from original string, next case में just मैं discuss करूंगा, how to replacing all occurrences, में just this program से पहले में replace क्या, remove क्या कराया था, first occurrence, current case में replace क्या कराया, remove क्या कराया, last occurrence, just next example में replace क्या कराएंगे, all occurrences, just all occurrences का logic क्या रहेगा, इस case में, every time, इस जो logics मैंने loop के बाहरा, बाहरा item की है, outside if, same shifting logic, every time you apply कहा कराएंगे, inside this body of if, then convert किसमें हो जाएगा, shifting all occurrences, क्या हो इस case में check कर सकते हो, इस case में loop का बाहरा था, जब में से सारे occurrences से search होने के बाद, तो में से recently index में क्या last occurrence, last occurrence के होने की case में, shifting किसके लिए एपला हो रहा है, only for last occurrence, same logic इस body के if के body के अंदर point करूँगा, तो if का body कितनी बार execute होगा इस case में, depend करेगा, sub-isting कितनी बार appear होगा, अगर sub-isting end time appear होगा अदर लोजिक कितनी बार execute होगा end times, तो particular shifting भी कितनी बार होगा end time, रिमूव भी कितने distinctly apply होगे, end sub-isting और end different pattern, just next case में इस given problem को discuss करेंगे।